मैं वीरेंद्र कश्यप आप सभी किसान भाइयों का स्वागत करता हूं Kashyap agrichemix यूट्यूब चैनल पर। आज मैं calcium nitrate fertilizer का रिव्यू करने जा रहा हूं। मैं yara liva tropicote fertilizer को काफ़ी समय से डालता आ रहा हूं और इसके काफ़ी बढ़िया रिजल्ट भी हैं। जो किसान भाई मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है, मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक बनाने की कोशिश करता हूँ। तो आज हम बात करेंगे यारा लीवा के tropicote calcium nitrate के बारे में। calcium nitrate यानी कि इसमें हमें कैल्शियम और नाइट्रोजन देखने को मिलता है। इसमें हमें टोटल नाइट्रोजन 15.5 प्रतिशत एमोनिकल और नाइट्रेट फॉर्म में मिलेगा। नाइट्रेट नाइट्रोजन 14.5 प्रतिशत और कैल्शियम की मात्रा इसमें 18.8 प्रतिशत रहेगी। ये फर्टिलाइज़र पानी में पूरी तरह से घुलनशील है। इस खाद में कैल्शियम calcium nitrate के रूप में पाया गया है, जो कि पानी में पूरी तरह से घुलनशील है। अगर किसान भाइयों आपकी फसल अच्छे से ग्रो नहीं कर रही है तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि इसमें calcium nitrate की कमी है। इस खाद को डालने से आपके बम्पर क्रॉप के चांस भी बन सकते हैं। इस फर्टिलाइज़र को आप सभी प्रकार की अनाज वर्गीय फसल, सभी प्रकार की वेजिटेबल्स और जो फ्रूट वैरायटीज़ है, फल देने वाले पौधे हैं, उन सभी पर आप इसे डाल सकते हैं। calcium nitrate एक बहुत ही महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। इसकी कमी से पौधे में या फिर जो आप वेजिटेबल्स लगाते हैं उसमें कई बार पीलापन भी आ जाता है और calcium nitrate पौधे को हरा भरा रखने में और उसे ग्रो करने में काफ़ी मदद करता है। और बात की जाए फल देने वाले पौधों की तो जो फ्रूट है उसके शेल डेवलपमेंट में और जो साइज़ है उसके डेवलपमेंट में काफ़ी मदद करता है calcium nitrate. Yara Liva Tropicote fertilizer instantly काम करना शुरू कर देती है। इसी क्वालिटी के कारण यारा लीवा अन्य फर्टिलाइज़र से काफ़ी बेहतरीन एक्सपीरियंस देता है। आप इस फर्टिलाइज़र को सभी प्रकार की फसलों पर डाल सकते हैं। अगर आप धान की खेती कर रहे हैं, 10 से 40 दिन की आपकी फसल है, तो आप 5 किलो प्रति एकड़ डाल सकते हैं। इसे आप धान के साथ साथ गेहूं, कपास, शिमला मिर्च, सेब, अंगूर, नाशपाती या फिर प्लम, आप सभी प्रकार के जो आपने फसल लगा रखी है उस पर आप डाल सकते हैं।
सभी फसल पर हमें इसकी अलग अलग डोज डालनी पड़ती है। अगर वही धान 40 से 60 दिन का हो तो हम वहाँ पर 8 किलो तक प्रति एकड़ डाल सकते हैं। फल देने वाले पौधों की बात की जाए तो उनमें भी अलग अलग तरह से डोज डालनी पड़ती है। जो छोटे पौधे हैं उसमें कुछ और डोज रहेगी और जो बड़े पौधे हैं फल देने वाली उसकी कुछ और डोज रहेगी। इसलिए आप अपनी फसल पर calcium nitrate fertilizer को डालना चाहते हैं तो अपनी फसल का नाम कमेंट करें। मैं सभी के कमेंट पढ़ने की कोशिश करता हूं और आपको बेस्ट रिकमेंडेड डोज भी बता दूंगा। चलिए बात करते हैं इसके मार्केट प्राइस के बारे में। ये आपको मार्केट में 2500 से 3000 रुपये के करीब 25 किलो की पैकिंग मिलेगी। अगर आप इसे ख़रीदना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, आप वहां से इसे ख़रीदते हैं तो आपको कुछ डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें ताकि आपको आने वाले वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। इस चैनल पर आपको कृषि से संबंधित ही जानकारी मिलती है। धन्यवाद।